हेलो दोस्तों तो सुबह सुबह की आप सबको बहुत बहुत राम राम। और यहाँ पर मेरे तीन टिफ़िन पैक हो गए हैं, बॉटल भी भर के मैंने ऐसे टेबल पे रख दिए, अपने अपने टिफ़िन उठा उठा कर सब ले जाते हैं। तो आज मैंने क्या टिफ़िन के लिए बनाया है बच्चों के लिए और बच्चों के पापा के लिए, वो मैं आप सबके साथ शेयर कर रही हूँ। तो चलिए देखते हैं कि आज मैं क्या क्या चीज़ें बनाने वाली हूँ। तो सबसे पहले मैंने फ्रिज में से निकाल लिया है bathua. यहाँ पर मैंने ये bathua दो दिन पहले ख़रीद के लाया था और इसको साफ़ करके रखा हुआ है। तो बस साफ़ करने के बाद अब हमें इसको अच्छे से साफ़ पानी से दो से तीन बार धो लेना है। धोना बहुत ज़रूरी है क्योंकि जो हरी सब्जियाँ होती हैं इनमें मिट्टी बहुत होती है। तो साफ़ करने के बाद मैंने बथुए को एक पतीले में रख दिया और इसमें पानी डालकर इसको उबलने के लिए छोड़ दिया है। bathua उबलने में 10 मिनट लगेंगे, 10 मिनट में उबल के रेडी हो जाएगा। आप चाहे तो कुकर में सीटी लगाकर इसको उबाल सकते हैं या फिर अगर आपको सुबह सुबह ये bathua का पराठा बनाना या फिर पूड़ी बनाना तो आप रात में भी bathua को उबाल के रख सकते हैं। bathua उबल चुका है, इसको मैंने ऐसे ठंडे पानी से ठंडा कर लिया है और डाल लिया है ग्राइंडिंग जार में और इसको हम अच्छे से एक से दो बार चर्न कर लेंगे, यानी कि चला लेंगे। चलने के बाद मैं दो चम्मच बथुए का पेस्ट निकाल कर साइड में रख देती हूँ क्योंकि मैं इससे बनाऊंगी bathua ka rayta. और अब मैं इसमें अदरक, हरा धनिया और थोड़ी सी हरी मिर्च डालकर इसको मैं पीस लेती हूँ और इसका पेस्ट बना के रख लेती हूँ। bathua यहाँ पर हमारा पिस चुका है। अब मैंने एक परात में ले लिया है गेहूं का आटा, डाला इसमें थोड़ा सा जीरा, थोड़ा भुना हुआ जीरा, लाल मिर्च, ये कश्मीरी लाल मिर्च ले रही हूँ, नमक टेस्ट के हिसाब से, दो चम्मच देसी घी अच्छे से मिलाते हुए मिक्स कर लेंगे। मिक्स करने के बाद अब मैं इसमें ये तैयार किया हुआ पेस्ट डाल दूंगी और इसी जार में पानी डालूंगी और पानी डालकर डो तैयार करूंगी। तो हम यहाँ पर पराठे बना रहे हैं तो उसको बनाने के लिए थोड़ा सॉफ्ट डो लगता है, इसलिए डो को हमें सॉफ्ट ही रखना है। ये डो यहाँ पर बन के रेडी हो चुका है। इसको मैं मसलते हुए साइड में रख देती हूँ। चलिए रायता तैयार कर लेते हैं। यहाँ पर मैंने दही ले लिया है, तो ये पूरा 200 ग्राम दही है। दही को मथ लिया है और डाल दिया है। मथने के बाद आधा कप पानी, पानी डालकर थोड़ा सा पतला किया। अब इसमें तैयार किया हुआ बथुए का पेस्ट डाल देते हैं हम और अच्छे से इन दोनों चीज़ों को पहले हमें मिला लेना है। दोस्तों bathua गर्म होता है और सर्दियों के मौसम में बहुत फ़ायदा करता है। अब इसमें डाल दिए लाल मिर्च, थोड़ा भुना हुआ जीरा, थोड़ा काला नमक और थोड़ा सफ़ेद नमक, मिलाते हुए मिक्स कर लेंगे। हमारा बथुए का बहुत हेल्दी सुपर टेस्टी रायता बन के तैयार हो गया है। इसको मैं साइड में रख लेती हूँ। चलिए जो हमने डो तैयार किया उसमें थोड़ा सा परथन डाल लेते हैं और डो की हमें छोटी छोटी सी लोइयाँ तोड़ लेनी है। साइज़ आप अपने अकॉर्डिंग रख सकते हैं, आपको जितने बड़े या फिर जितने छोटे पराठे बनाने हैं उसके अकॉर्डिंग आप लोइयाँ तोड़ लीजिए। लोइयाँ तोड़ने के बाद इनका मैंने पेड़ा बना लिया है और अब हम बेलन की मदद से बेलते हुए एक छोटी सी पूड़ी तैयार करेंगे।
यहाँ पर एक छोटी सी मैंने पूड़ी बना ली है। अब हम इसके ऊपर ऐसे तेल लगाएँगे और फिर से इसको फोल्ड करेंगे और फोल्ड करने के बाद फिर से तेल लगाएँगे। तो ये मैं बना रही हूँ आज परत वाला पराठा। अब हमें यहाँ पर परथन लगाकर इसको अच्छे से बड़े साइज़ का बेल लेना है। थोड़ा पतला ही बेलेंगे, मोटा नहीं बेलेंगे। ये हमारा तिकोना बथुए का पराठा बन गया है। तवा गरम है तो गरम गरम तवे पे पराठा डाल दूँगी, हाई फ्लेम करूँगी और इसको पहले उलट पलट दूँगी और फिर इसके ऊपर हम देसी घी लगाएँगे। आप चाहें तो तेल भी लगा सकते हैं। दोनों तरफ देसी घी लगाकर अच्छे से स्पैचुला की मदद से दबाते हुए पराठे को हम सेक लेंगे। मैंने और एक पराठा बेल के रखा है तो पहले ये सेक जाएगा, उसके बाद मैं और पराठा बेल कर तवे पर डाल दूँगी। ये हमारा बथुए का पराठा बनके तैयार हो गया है। तो बस इसी तरीके से सारे पराठे बना के रख लेती हूँ। सारे पराठे बनने के बाद अब बारी आती है lunch box पैक करने की। तो ये मैं बड़े वाले बेटे का lunch box पैक कर रही हूँ। इसमें मैंने चार पराठे रख दिए। नाश्ते के लिए मैंने यहाँ पर इस गरम गरम पोहा बनाया तो पोहा रख दिया, बथुए का रायता रख दिया और मैं रख रही हूँ एप्पल काट के और एप्पल के ऊपर डाल दूँगी थोड़ा सा चाट मसाला टेस्ट के लिए। ये हमारे बेटे का हो गया lunch box तैयार। इसको पैक करके मैं रख देती हूँ और इतनी सारी चीज़ें ही सेम मैं तीनों lunch box में रखूँगी, छोटे वाले बेटे के लिए और अपने हस्बैंड के लिए। तो ये मेरे तीन lunch box तैयार हो गए हैं। इनको मैं टेबल पर रख देती हूँ। मैं रोज़ यही करती हूँ कि टेबल पर सारे lunch box पैक करके रख देती हूँ, जिसका जिसका होता है वो अपना अपना उठाकर ले जाता है। दोस्तों, कैसा लगा आपको आज का आइडिया मुझे कमेंट करके ज़रूर ज़रूर बताना। मिलेंगे अगले नए वीडियो में, तब तक के लिए नमस्ते।